Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया से नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फिर शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे और उसके लिए मैंने यहाँ पे 1 कप मैदा ले लिया है। एक बड़े बाउल में मैं ये मैदा डाल दूँगी और अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे 2 बड़े चम्मच भर के ऑयल या रिफाइंड ऑयल लेंगे। आप चाहें तो घी भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून salt, नमक स्वाद अनुसार। और ये 1/4 टीस्पून मैंने ली है ajwain, इसे अच्छे से क्रश करके डाल देंगे। तो सबसे पहले हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैदे में। तो मोयन लगा लेंगे हम अपने मैदा में इससे। तो इसका एक तरीका है पहचानने का कि जब हम इस डो को अपने हाथों में बांधें तो ये जुड़ना चाहिए। देखिए इस तरह से। तो ये रेडी है। अब हम इससे डो तैयार करेंगे। तो बहुत थोड़ा-थोड़ा पानी लेके हम इससे डो बनाएंगे। आपको पता है मैदे में वैसे भी ज़्यादा पानी नहीं लगता है, तो बहुत ध्यान से बनाना है क्योंकि डो हमें थोड़ा हार्ड चाहिए। हार्ड बनाएंगे तभी जो हमारी पोटलियाँ हैं वो बहुत ही खस्ता बन के तैयार होंगी। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें डो तैयार करना है। ये देखिए थोड़ा सा पानी इसमें और लगेगा, 1 चम्मच करीब। और हमारा जो डो है वो देखिए आपस में बहुत अच्छे से ही जुड़ने लगा है। बस अब हम इसे ऐसे ही थोड़ा सा नीट करेंगे तो ये आपस में बहुत बढ़िया से जुड़ जाएगा। तो इसको 2 से 3 मिनट के लिए और नीट कर लेंगे हम अच्छे से। तो ये देखिए डो बिल्कुल तैयार हो गया है हमारा। बस इतना हार्ड ही हमें ये चाहिए। और अब हम इसको 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। और यहाँ पे हम अपनी फिलिंग तैयार करेंगे। तो पैन रख दिया है मैंने, इसमें हम करीब 1 बड़ा चम्मच डालेंगे तेल। और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे ये 1 चम्मच धनिया और 1 चम्मच सौंफ है जिसे मैंने क्रश कर लिया है। तो सबसे पहले हम ये डालेंगे ऑयल में और इसके बाद इसमें हम अपने आलू ऐड कर लेंगे।
तो इनको अच्छे से मैंने क्रश करा है, आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से मैश नहीं है हमारे जो आलू हैं, तो हल्के से ये क्रश हैं। इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे पहले, ताकि मसाला हमारा जल ना जाए। और अब हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो ये मैंने हाफ़ टी स्पून अनारदाना पाउडर मिला है, आपको मिले तो बहुत बढ़िया है, नहीं मिले तो आमचूर डाल सकते हैं। हाफ़ टी स्पून हम डालेंगे चाट मसाला, 1 टीस्पून हम कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर और नमक डालेंगे हम इसमें स्वाद अनुसार या हाफ़ टी स्पून। इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आलू को हम तब तक इसमें फ्राई करेंगे जब तक जो हमारे आलू का मॉइस्चर है वो ख़त्म नहीं हो जाता। देखिए मॉइस्चर रहेगा तो जो हमारी पोटलियाँ हैं ना वो सौगी सी हो जाएंगी। तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप इसे बहुत अच्छे से फ्राई करें। लो टू मीडियम पे ही करना है, हाई ना रखें वरना हमारा मसाला नीचे से जलने लगेगा। और इसे कम से कम 5 से 6 मिनट के लिए इस तरह से हिलाते हुए बहुत बढ़िया से हमें इसे फ्राई कर लेना, जिससे कि इसके अंदर का सारा मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाए। मॉइस्चर नहीं रहेगा तो हमारी ये जो पोटलियाँ हैं वो काफ़ी टाइम तक खस्ता रहेंगी ठंडा होने के बाद भी। तो ये देखिए 5 से 6 मिनट में ये रेडी है। लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ती और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम कर देंगे अब हम ऑफ। तो लीजिए मसाला हमारा रेडी हो गया है और अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और 15 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए आटा भी हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है। ये देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है ना, हमने बिल्कुल हार्ड लगाया था। मैंने इसीलिए आपको बोला था कि हमें बहुत ही हार्ड आटा लगाना होगा, जो डो है हमारा वो हार्ड होना चाहिए, क्योंकि ये 15 मिनट के रेस्ट में ही खुद ही धीरे धीरे वो लूज़ होना शुरू हो जाता है। अगर हम पहले से ही लूज़ लगाते तो ये बहुत लूज़ हो जाता। तो अब हम इससे छोटे छोटे बॉल्स निकाल देंगे। तो इस तरह से मैंने इससे लोई काट दी है। तो एक कटोरी मैदा में हमारे 8 पोटलियाँ बनके तैयार हो जाएंगी। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो अब हम इनकी पोटलियाँ तैयार करते हैं। तो इस तरह से हम फ्लोर पे बिना इसमें सूखा आटा लगाएं, हमें सूखा आटा नहीं लगाना है इसमें, अगर लगा दिया तो फिर ये ड्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए इसमें मॉइल लगाया था तो ये बहुत ही ईजीली बेल भी रही हैं। तो एजिस की आप चिंता मत कीजिए, वो क्रैकर होते हैं या टेढ़े मेढ़े होते हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये देखिए हमें इसमें जितना इसमें सफिशेंट होगा, यानी कि आलू हम उतना ही स्टफ़ करेंगे जितना इसमें आराम से पोटली के अंदर वो बैठ सके। और इस तरह से जैसे आप मोमोज़ को फोल्ड करते हैं ना, बस बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे फोल्ड करना है और इसे अच्छे से दबा के सिक्योर कर देना ताकि जो हमारा मसाला है ना वो बाहर ना आ पाए। ये देखिए ये रेडी हो गया है।
मैं एक और आपको बनाकर दिखाती हूँ। तो सिंपली इस तरह से हम इसे बेल लेंगे, जैसे हम पूड़ियाँ बेलते हैं बस उसी तरह से। और किनारों को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि पतला हो सके, क्योंकि ऊपर आके वो सभी फोल्ड हो जाते हैं ना, तो ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे किनारों को हम। तो डेढ़ से दो चम्मच आप इसमें मसाला भरिए आराम से और इस तरह से प्लेट्स बनाते हुए इसे फोल्ड करते जाएंगे। ये देखिए, और यहाँ पे अच्छे से उसके बाद इसको नीचे से दबा के बंद कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सारी पोटलियाँ तैयार कर ली हैं। चलिए इन्हें फ्राई करते हैं। तो कढ़ाई में तेल रख दिया है मैंने गर्म होने के लिए। तो तेल जो है ना वो हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, क्योंकि ज़्यादा गर्म में डालेंगे तो होगा ये कि ये फटाफट से ऊपर से ब्राउन हो जाएंगे बट अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो जैसा आप देख सकते हैं तेल में बबल्स तो उठ रहे हैं पर ज़्यादा नहीं उठ रहे हैं। तो ये तेल काफ़ी है हमारी पोटलियों को फ्राई करने के लिए, इस इतनी हीट हमें चाहिए। तो इसमें अब हम एक एक करके अपनी पोटलियों को डालेंगे फ्राई करने के लिए। फ्लेम को इस वक्त हम लो टू मीडियम पे ही रखेंगे। ये देखिए, आपने देखा ना, डालने के बाद भी ज़्यादा बबल्स नहीं उठ रहे हैं, पर यह है कि तेल गरम है, तो इतना गरम तेल आपको रखना है। और जब ये एक तरफ से सिक जाएंगी तभी हम इनमें अलट-पलट करेंगे। तो अभी इनको दो से तीन मिनट अच्छे से सिकने देते हैं। ये देखिए, और उसके बाद हम इन्हें थोड़ा सा इस तरह से टिल करके थोड़ा-थोड़ा ऐसे हर तरफ से इनको फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये गोल्डन फ्राई नहीं हो जाते हैं। तो ये देखिए घुमाते रहेंगे हम इनको थोड़ी-थोड़ी देर में। जब वो एक साइड से हो जाएंगे तो हम उनको पलट के दूसरी साइड से भी इसी तरह फ्राई करेंगे। तो इस पूरे प्रोसेस में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पाँच से छः मिनट लगते हैं, क्योंकि हमें इन्हें धीरे-धीरे ही, अ, फ्राई होने देना है। जैसे ही अगर हम फ्लेम बढ़ा देंगे तो ऊपर से तो ये जल्दी से फ्राई हो जाएंगे, लेकिन अंदर से, अ, ना ही तो ये पकेंगे और ना ही वो क्रिस्पनेस आएगी जो मैंने आपको कहा था ना कि इन्हें ठंडा होने के बाद भी ये क्रिस्प रहते हैं। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इन्हें बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई होने दें। तो इस तरह से हम इन्हें साइड बदल बदल के जब तक ये पूरी तरह से गोल्डन फ्राई नहीं हो जाते हैं तब तक इनको हम फ्राई कर लेंगे।
तो ये देखिए ऑलमोस्ट सभी जगह से बहुत अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके हैं हमारी पोटलियाँ। ये देखिए हर तरफ से ऊपर नीचे और सारे इसके एजेस भी देखिए कितने बढ़िया से। तो अब इस स्टेज पे हम देखिए आपको अब कलर दिख रहा होगा कितना अच्छा कलर आया है ना, एकदम गोल्डन फ्राई। तो अब हम इनको निकाल लेंगे, ज़्यादा नहीं जलाएंगे वरना नीचे से जल जाएंगे ये। तो इन्हें निकाल लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, patato potli तैयार है हमारी। चलिए इनकी प्लेटिंग कर देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, patato potli बनके तैयार है हमारी। देखा आपने कितना झटपट मिनटों में बन गई ये, और अंदर से ये देखिए कितनी क्रिस्प है ये। आ रहा है ना मुंह में पानी। तो फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और साथ ही कमेंट में मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की रेसिपी patato potli की। उम्मीद है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही में मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी में। तब तक के लिए बाय।